हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। प्रार्थना करती हूँ ईश्वर से कि आपको खूब सुख समृद्धि और प्यार दें। देखिए, ईश्वर ने आपके भाग्य में कितना पैसा लिखा है, क्या कुछ है आपके भाग्य में, क्या कह रहे हैं ईश्वर, ये सब कुछ हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली और भी लेटेस्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट सेक्शन में जय माता दी के जयकारे जरूर लगा दें, साथ ही राधे राधे जरूर लिखें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करेंगे। स्क्रीन पर आपको दो शंख दिखाई दे रहे होंगे, नंबर वन और नंबर टू। इन दोनों शंख में से जो भी आपको अपनी तरफ आकर्षित करें उसे चूज़ करें और ईश्वर से प्रे करें कि इस वीडियो के माध्यम से हमें सही जानकारी मिल सके और हमारी भी कोशिश रहेगी हम आपको एक पॉजिटिव एनर्जी दे सकें। तो चलिए देखिए, फर्स्ट नंबर जिस किसी ने भी चूज़ करा है, देख लेते हैं ईश्वर आपको क्या कहना चाहते हैं, क्या कुछ संकेत है ईश्वर की तरफ से आपके लिए। Tarot कार्ड बता रहा है दोस्तों कि बड़े उद्देश्य को पूरा करने के लिए अभी जो आपका समय चल रहा है वो बहुत ही अनुकूल है। जो भी रुकावट है वो दूर हो जाएगी। इस कारण मानसिक रूप से मजबूत बनने के लिए आपको कोशिश करनी होगी। जीवन में बहुत बड़ा बदलाव आपके आने वाला है। एक एक लक्ष्य को आप हासिल करेंगे, इससे आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा और एक दिन आप ऊंचाई पर जरूर पहुंचेंगे। उन्नति के उस शिखर पर आप पहुंचने वाले हैं जिसका आपको बेसब्री से इंतज़ार था। आर्थिक लाभ आपको होगा, इसके कारण उत्साह भी बना रहेगा। अधिक मेहनत के साथ आपको अधिक परिणाम भी जरूर मिलेंगे। बहुत पैसा है, मेहनत भी बहुत करते हैं आप, आपके भाग्य में बहुत कुछ लिखा है आपकी किस्मत में, जो आपने अभी तक सोचा भी नहीं होगा कि मुझे ये चीज़ पानी है, उस चीज़ के बारे में भी आपके भाग्य में लिखा है। सब कुछ आपके भाग्य से आपको मिल सकता है, बिल्कुल घबराने की बात नहीं है। लेकिन जो मेहनत आप कर रहे हैं, बहुत मेहनत करते हैं आप, दिन रात लगे रहते हैं पैसा कमाने में, दिन रात टेंशन रहता है आपको, क्या करे क्या नहीं करे, मेंटली बहुत ज़्यादा सोचते रहते हैं आप अपने परिवार के लिए। तो ये चीज़ें आपको कहीं ना कहीं आगे बेनिफिट देगी, इसका टेंशन ना ले। देखिए, अपने व्यक्तित्व में बदलाव अगर आप करना चाहते हैं तो नकारात्मक बातों को खुद पर हावी ना होने दें। जिन बातों की वजह से आपको प्रेरणा मिलती है, जिन बातों की वजह से आपको जीवन में जीने का संदेश मिलता है, आपकी नेगेटिविटी दूर होती है, आपके माइंड का कंफ्यूजन दूर होता है, उन बातों को ध्यान से सुने और अपने जीवन पर अमल करें। देखिए, अपने कार्य क्षेत्र से संबंधित ज्ञान का विस्तार करने के लिए अनुभवी लोगों का साथ भी आपको मिलेगा। कुछ लोग ऐसे भी आपके सामने आएंगे जो आपको बताएंगे कि किस में आपको प्रॉफिट है, किससे आपको नुकसान हो सकता है। आगे होके लोग ईश्वर की तरफ से आपके लिए भेजे जाएंगे।
इसी के साथ जिन बातों में आपके द्वारा अभी तक आप नज़रअंदाज कर रहे थे, अब उनके लिए भी आप काम करना शुरू कर सकते। जीवन में छोटी-छोटी खुशियाँ प्राप्त करने के लिए जो आवश्यक बदलाव करने हैं वो आपके द्वारा आप कर पाएंगे। पैसों से संबंधित बहुत बड़ा फायदा आपको मिलने वाला है, नुकसान की कोई स्थिति नहीं बनेगी। बहुत अच्छा फायदा आपका होने वाला, बहुत बड़ी डील, बहुत बड़ा ऑर्डर आपको मिलने वाला है। इसी के साथ एक ऐसा सौदा होने वाला है दोस्तों जो आपकी पूरी ज़िंदगी को पलट कर रख देगा। तो यकीन मानिए आपकी लाइफ में पैसा ही पैसा होगा। युवाओं को अपने आसपास के लोगों से प्रेरणा प्राप्त होगी। रिलेशनशिप से संबंधित आपके द्वारा जो निर्णय लिया जा रहा है उसे कई लोगों के द्वारा विरोध का सामना करना पड़ सकता है। तो जब तक आप खुद अपने निर्णय पर कायम नहीं रहते तब तक इसकी चर्चा किसी के साथ ना करें। अगर आप अभी किसी के साथ रिलेशन में हैं तो अभी थोड़ा सा आपको इस पर होल्ड करने की सलाह दी जा रही है। आपकी आध्यात्मिक शक्तियां बढ़ती हुई नजर आ रही है, इस कारण जीवन में सकारात्मकता बढ़ेगी। देखिए दोस्तों, आध्यात्मिक शक्तियां, सुनिए मेरी बात, कभी-कभी क्या होता है कि जो जीवन को देखने का हमारा जो नज़रिया होता है वो बदलता जाता है। इस कारण अपनी इच्छाओं को वास्तविक रूप किस प्रकार से दिया जाए ये भी आपको स्पष्ट होगा। देखिए, जब हम धर्म के प्रति आ, हमारा रुझान बढ़ता है, हमारा इंटरेस्ट बढ़ता है, हम भगवान के प्रति समर्पित रहते हैं, तो बहुत कुछ हमारे माइंड के सवालों के जवाब जो है हमें मिलते जाते हैं। कभी-कभी तो आपके साथ ये कंडीशन भी हो जाती होगी कि जो होने वाला है उस चीज़ का अंदेशा आपको पूर्व में ही लग जाता है। कहीं ना कहीं देखिए, जो भगवान से जिसका कनेक्शन हो जाता है, भगवान उनको पहले ही सचेत कर देते हैं। मान लीजिए आपके घर से कोई व्यक्ति, घर का सदस्य गया है, बहुत देर हो चुकी है, बहुत समय हो चुका है, वो परेशान आ, हो रहा होगा, तो ये चीज़ की खबर आपको पहले ही लग जाती है। बहुत कुछ सोच लेते हैं आप, कभी-कभी तो इतना ज़्यादा सोच लेते हैं कि वो नहीं भी होता है तो भी आपके दिमाग में ख्याल आ जाता है। आप सोचने लग जाते हैं कि व्यक्ति इतना लेट क्यों हो गया, हो सकता है उसके साथ ये हो गया, ऑटोमेटिकली आपको पूर्वाभास होने लग जाता है और कभी-कभी वो पूर्वाभास सही भी होता है। तो दोस्तों, ईश्वर की तरफ से तो आपको यही संकेत मिल रहे हैं कि पैसा भरपूर लिखा हुआ है, मेहनत में कमी ना छोड़े, सभी कार्यों को ईमानदारी से करें, लग्न से करें, गुस्से को साइड में रखें, आवेश में आकर कोई निर्णय ना ले, किसी के भरोसे ना रहे, कि निर्णय लेने के लिए किसी पर भी भरोसा ना करें। जो करना है आपको करना है, जो फैसला है आपका हो, खुद का हो, दिल से हो, तभी आप आगे सक्सेस हो पाएंगे। सेकंड नंबर की बात करें, सेकंड नंबर जिस किसी ने भी चूज़ करा है तो ईश्वर की तरफ से आपको क्या संकेत मिल रहे हैं। देखिए, परिवार के लोगों के साथ उत्पन्न हो रहे विवादों की वजह से रिलेशनशिप में कड़वाहट ना हो, इस बात का ध्यान रखें।
जिन विवादों को आप पूरी तरह से नहीं सुलझा पा रहे, उससे संबंधित अन्य लोगों की भावनाओं को समझना होगा। फिलहाल उतार चढ़ाव बना रहेगा। अपने काम से संबंधित विश्वास की जो कमी आप महसूस कर रहे हैं, उन्हें धीरे धीरे वो दूर होती जाएगी। दुविधा को किसी व्यक्ति के साथ बांटने की कोशिश करें। व्यक्ति से भले ही आपको उचित हल प्राप्त ना हो, लेकिन कुछ ना कुछ रास्ता आपको ईश्वर के संकेतों से मिल जाएगा। पैसों से संबंधित किए गए व्यवहार की वजह से आपको बहुत कुछ बेनिफिट होने वाला है, आपका नुकसान नहीं होगा, बहुत अच्छा बेनिफिट होने वाला है। आर्थिक स्रोत आपके बढ़ने वाले हैं, इनकम के सोर्स आपके बढ़ने वाले हैं, आपका माइंड क्रिएटिव होने वाला है। कुछ ऐसा बिजनेस आपके माइंड में चल रहा है जो कि मार्केट में तूफान मचा देगा। जिस प्रकार से आप खुद में बदलाव ला रहे हैं, उस प्रकार से परिस्थितियां भी आपको बदलती हुई थोड़े दिनों में नजर आ जाएगी। जिन लोगों के साथ कई दिनों से आपको तनाव महसूस हो रहा है, उनके साथ ठीक से बात बन सकती है तो बात करें, अन्यथा उनसे दूर रहें। इस कारण पुरानी बातों को भूलकर एक दूसरे के साथ संबंध सुधारना भी ज़रूरी है, क्योंकि इससे काफ़ी हद तक आप मेंटली टॉर्चर होने से बचेंगे, शांत रहेगा दिमाग। परिवार के किसी व्यक्ति के साथ मिलकर किए गए व्यापार की वजह से आपको फ़ायदा होगा, लेकिन व्यक्ति के ऊपर अपनी निर्भरता को बढ़ने ना दे। जिन निर्णयों के परिणाम को जानने की आप कोशिश कर रहे हैं, उनकी जानकारी सीमित मात्रा में ही प्राप्त होने की वजह से बेचैनी होगी। खुद की गलतियों का एहसास होने से आप अपनी प्रगति के लिए बाधा बन रहे हैं। किसी भी प्रकार की बात के लिए अन्य लोगों को जिम्मेदार बिल्कुल ना ठहराएं, इस बात का विशेष ध्यान रखें। देखिए, स्टॉक मार्केट क्षेत्र से जुड़े लोगों को नुकसान होने की संभावनाएं हैं। आपके भाग्य में बहुत ही पैसा लिखा है, चिंता करने की बात नहीं है। जिस व्यक्ति के लिए आपको आकर्षण महसूस हो रहा है, उसके सामने अपनी भावनाओं को रखने की कोशिश करें और साथ ही यह भी समझें कि आखिर आपका प्यार एक तरफा है या दो तरफा। ये चीज़ें आपको समझनी होगी। अगर आपको लग रहा है कि एक तरफा है तो उस प्यार को वहीं ख़त्म कर दें। पैसों से संबंधित किसी बात से करीबी व्यक्ति के साथ थोड़ी गलतफहमी हो सकती है। आपसे जुड़े हुए हर एक व्यक्ति से आप ज़रूरत से अधिक अपेक्षाएं रख रहे हैं जो आपके लिए नाराज़गी का कारण बनेगी। परिवार के अन्य लोगों का पक्ष समझने की कोशिश करें। व्यापार से जुड़े हुए लोगों को अपेक्षा के अनुसार लोन मिलेगा, लेकिन इस पैसे का इस्तेमाल केवल व्यापार के लिए ही हो, इस बात का विशेष ध्यान रखें, क्योंकि इन पैसों से आपको कर्जा नहीं चुकाना है। इन पैसों का इस्तेमाल आपको पैसों को और जोड़ने में लगाना है। जिस प्रकार से आप रिलेशनशिप को सुधारने की कोशिश कर रहे हो, उस प्रकार से पार्टनर भी आपका साथ देगा। अपेक्षा के अनुसार जीवन में संतुलन देखकर प्रसन्नता महसूस होगी। भावनाओं से संबंधित तकलीफ को सुलझने में वक्त लगेगा। बार-बार किसी बात के बारे में चिंता या डर महसूस होने से आपकी कार्यक्षमता घट सकती है। एकांत में समय व्यतीत करके आप अपने विचार और व्यक्तित्व के बारे में अवलोकन करें। जरूरत से अधिक किसी भी बात पर विचार करके अकेलेपन को ना बढ़ाएं। आज किसी बड़े ज्ञान की आपको प्राप्ति हो सकती है और बहुत जल्दी आपकी ज़िंदगी में एक ऐसी डील होने वाली है जो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देकर जाएगी। और ईश्वर ने बहुत कुछ लिखा है आपकी लाइफ में, वो सब कुछ आपको मिलेगा जिसकी आपने कल्पना भी नहीं करी होगी। बहुत पैसा होगा, बहुत मेहनत आपको करनी होगी। अभी सिर्फ और सिर्फ आपको मेहनत पर कंसंट्रेट करना है। ज़्यादा समय नहीं है आपके अच्छे दिन आने के लिए, बहुत कम समय बचा है, लेकिन करना आपको मेहनत है। गुस्से को कंट्रोल में करें, निर्णय अपने खुद पर, दिल पर हाथ रख के निर्णय ले। और इसी के साथ दोस्तों यह भी ध्यान रखें कि अपने घर की बातें किसी से भी शेयर ना करें। तो दोस्तों आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, पसंद आई हो लाइक करें, साथ ही कमेंट सेक्शन में जय माता दी के जयकारे लगाना बिल्कुल ना भूलें। चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली और भी लेटेस्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।